बिस्मिल्लाह रुहमानुरहीम, असलामुआलेकूम वरहमतुलाही वराकातू, क्योवनेस टीव में अब सभी काख्यार मगदम करते हैं, मैं हूँ शेक तारिक न्यूज एट नाइट प्रोग्राम लेकर आपकी खिद्मत में हाजिर न्यूज एट नाइट प्रोग्राम की शुरुवात आज की एहम हैड्लाइन्स के साथ केटिय ने हकूमत पर जूर दिया कि वो आइंदा बजट में कारुबारी बरादारी के लिए मालियाती पैकेज का ऐलान करें सीईओ अनतनाक ने नीजी सकूलू को वालदैन से कैप्टीशन फीज चंदा जमा कराने पर खबरदार किया रामबन में आरजी तनाजा मैदाने जंग में तबदील कमजगम छे जकमी चार गरिफतार आरस की हाथ से हाथ जोड़ू यात्रा आज आरस पोरा से शुरू हुई यात्रा प्रॉपर्टी टेक्स और बेरोजगारी के खिलाफ एहतजाज बैन निकाली गई अब खबरे तफसील के साथ बारते जंदा पार्टी जंगो कस्मीर यूनट के साथ रविंदर रहना ने आज कहा कि प्रॉपर्टी टेक्स पर साबिक मुन्तखिब हकोमतु ने असेमली में भी गोर किया है उन्होंने कहा कि ताहम एलजी इंतजामिया ने टेक्स के नाफिस पर जल्द बाजी से काम किया है एलजी इंतजामिया को प्रॉपर्टी टेक्स के नाफिस से कबल अवाम से बात चीत करनी चाहिए मैंने खुद मानिये लेटीनिन गवर्नर्स साब से ये घुजारिश की थी कि एक बार आवाम के साथ लोगों के साथ चर्चा करके हमें इस सारे मामले पर कोई फैसला लेना चाहिए हलांकि सन दो हजार बारा में जब मोतरम अमर अब्दुल्ला साब की सरकार थी उस वकत भी एक बार कैबनिट के अंदर जमू कश्मीर में प्रॉपर्टी टेक्स लगाने के बारे में डिसकेशन्स हुई थी और दूसरा दो हजार सतारा में जब कोलेशन गौवर्मेंट थी और महभूबा मुफ्ती साहिबा जमू कश्मीर की चीफ मरिस्टर थी उस बार तो असेंबली में प्रॉपर डिसकेशन्स के बाद इसको पास किया गया था और मैंने वही जिकर लेफटिनिन गावर्नर साब के सामने रखा कि उनको अवाम के सामने ये सारा मामला रखना चाहिए कि क्या मजबूरियां थी क्या परिशानी थी क्या वजुहात थी जिसके चलते प्रॉपर्टी टेक्स को यहां नाफस करने को लेकर उनको ये फैसला ल क्यूंकि ये पूरे मुलक के हर स्टेट और हर यूटी में एक आनू नाफस किया गया है क्यूंकि जो शेहरों में चाहिए बड़े शहर हों या छोटे शहर हों जो डेवलमेंट के प्रोजेक्ट से उनका एक प्रोवीजन है कि कहीं जो नीती आयोग है वो फंडिंग ना रो कारा में जो चुनी हुई सरकार थी उन्होंने भी इस पर डिसकेशन किया था और अगर नीती आयोग ने शेहरों की डेवलमेंट का पैसा इस कारण अगर रुक गया कि ये कर वेवस्ता शेहरों में लागू नहीं है तो बहुत बड़ा नुकसान शेहरों की डेवलमेंट को ह हो सकता है जिसका जिकर लेफटीन गवर्नल साब ने किया है हालांकि जो उन्होंने बताया था कि एक हजार स्केर फीट तक कहीं किसी को कोई टेक्स नहीं देना पड़ेगा मतलब शेहरों के अंदर रहने वाले 40% लोगों के उपर कोई टेक्स नहीं होगा और जो बाकी 60% है उनको महीने का किसी को 80 रुपए और 100 रुपया पड़ेगा मुझे लगता है कि इसकी क्लैरिफिकेशन क्लैरिटी और अच्छे तरीके से करना चाहिए जो गॉर्मेंट के इदारे में बैठे हुए बड़े-बड़े ओफिसरान है प्रिंसिपल सेक्रेटरी जों केमिशनल से कश्मी ट्रेट्स अलाइंस को आने वाले बजट से बहुत ज्यादा तवकात है और इसने हकुमत पर जोर दिया कि वो ताजर बरादरी के लिए एक खसूसी मालियाती पैकेज फराम करें ताके वो कोविट के बाद कारुबार दुबारा से चला सके कि टी-ए के सदर एजाज शाहिद ने एक बयान में कहा कि मार्किट में ताजरु को अपनी जोरियात पूरी करने में दुश्वारियां पैदा हो रही है मार्किट में माली इमदाद की जरूर थै क्यूंकि कश्मीर में कोविट के बाद का माईशी माहुल अभी तक ठीक नहीं हुआ है एजाज शाहिद ने कहा कि कश्मीर की ताजर बरादरी पिछले तीन दहियों से बारी नुकसान का सामना कर रही है और अब वक्त आगया के हकोमत हिंद वादी में कारूबार की बहाली करने के लिए एक खसूसी पैकेज फराम करें केटिया ने मरकजी वजीर खजाना निर्मल सीता रमन पर जोर दिया कि वो जमुआ कश्मीर के बजट 2023-2024 को हात्मी शकल देने से पहले कश्मीर की कारूबारी बरादरी की सूर्थिहाल को जहन में रखें साइबर पॉलिस कश्मीर ने आज सिरी नगर में एक बेदारी कैप का इनिकाद किया जहां उन्होंने एक सो मुबाईल फोन बरामत करके उनके मालिकान के हवाले किये हैं आपको बता दे कि सिरी नगर में चोरियों के वारदाते सामने आई थी जिसको लेकर साइबर पॉलिस ने कम्प्लेंट्स दर्ज की थी उसके बाद साइबर पॉलिस की जानिब से कारवाई शुरू कर दी गई थी वही आज साइबर पॉलिस सिरी नगर ने एक बेदारी कैम्प का इनिकाद किया इस कैम्प के दोरान सो मुबाईल फोन से बरामत करके उनके मालिकान को वापस कर दिये गए हैं चीफ एजुकेशन आफिसर अनतनाग ने जिला के प्रावेट सकुलू को आगा किया है कि वो वालदान की जानिब से मुनकद शिकायत के बाद दाखले के वक्त वालदान से चंदा और कैप्टेशन फीस वसूल ना करें सियो अनतनाग के दफ्तर में शिकायत भी मुसूल हुई थी निजी सकुलू ने असलू के खिला फर्जी करते हुए मकसूस किताबू की दुकानों पर निजबी कीमते दस्तियाब रखी है आपको बता दे कि दफ्तर में एक शिकायत मुसूल होने के बाद सियो अनतनाग ने प्रावेट सकुलू को आगा किया सियो ने तमाम तालीमी शुदा प्रावेट सकुलू को ये भी हिदायत किया कि वो वक्तन फवक्तन होने वाली हकोमती एकमात और स्कुलर पर मताबिक अमल करें कोई भी निजी सकुल सरकारी हकम और हक तालीम एक 2009 के मुताबिक किसी भी किसम की कैपिटेशन दाखलाफीस या अतिया वसूल नहीं करेगा सीओ अनतनाग ने मजीद कहा के नई तालीमी पालीसी 2022 की मुताबिक चटी जमात से आने वाली तालीमी सेशन के लिए सकुलू में मुश्तर का निसब होना चाहिए उन्होंने ये भी कहा के अगर सकुली हकोमती एकमात के खिलाफ वर्जी करते हुए पाएगे तो उनकी शनाकत खतम कर दी जाएगी प्रॉपर्टी टेक्स की नाफिस के खिलाफ आज चम्बर्स आफ कामर्स की कॉल पर आज जम्मू मुकमल तोर पर बंद रहा इस दोरान बंद की काल की हमायत करते हुए युवा राजपूत सभा ने भी पुर अमन एहतजाज मुझाहरे किये आपको बता दे के जम्मू में प्रॉपर्टी टेक्स को लेकर ग्यारा मारिज की काल दी गए थी आज 11 मारिज को पूरा जम्मू बंद रहा जहां पर कहीं स्यासी पार्टी ने भी जम्मू में प्रॉपर्टी टेक्स को लेकर एहतजाजी मुझाहरे किये जिला रमबन के सकलदान बाजार में गंदगी के फैलाओं से आम लोगों को काफी मुझकिलातू का सामना करना पड़ रहा है बैतुल खला की सोहलियत ना होने से आम अवाम को सक्त परेशानियों का सामना भी करना पड़ा इस जिमन में अवाम ने मुकामी इंतजामिया से मध्ध खलत की अपील किया कि ताके अवाम को मुश्किलातू का सामना ना करना पड़े वाजित बशिर खान अपनी पूरी टीम के हमराट डिविजन मैंडर के हाई कोड ता कंडी सड का इफ्ता किया मोके पर बाहरते जनता पार्टी स्पोक्स पर्सन स्टेश कुमार शर्मा भी मुझूद रहे झासवाम के स्टेशर धना ठाके ताके अप्करण्य के जया पुमार खोछ बड़े जमू अकश्मी तामिर्याती काम की पेशोरफ्त का जाइजा लेने के लिए जबू चिडियागर जमू की साइट का माइना शुमाली हिंदुस्तान का से सबसे बड़ा चिडियागर अगले महावाम के लिए खोल दिया जाएगा लेटनेंड गोवर्णर मनुई सेहना न्यूज अट नाइट मैस सिर्फ इतना ही मजीद ख़बरों रिपोर्ट्स के लिए आप जुड़े रहे क्योवनेस टीवी के साथ क्योवनेस टीवी के सोचिल मीडिया प्लेट फॉर्म यूट्यूब फेस्बुक इस्टाग्राम को सबस्क्राइब लाइक शेर फालो करना ना बूलें फिलाल के लिए इतना ही दीजे अजाज़त अपने मेजबान शेकतारी को खुदा हाफिज